hello friends, आप सबका स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ gulkand Kulfi ice-cream कैसे बनाते हैं। इसके लिए हम लेंगे दो कप दूध, यानी 400 ml जितना दूध लेंगे। देखिए, अब हम दूध को गर्म होने देंगे। अब ये दूध गर्म हो गया है, हम गैस को मीडियम फ्लेम में रखते हुए हाथ ऐसे हिलाते हुए दूध को पाँच मिनट तक गर्म होने दें। अब दूध गर्म हो गया, अब हम डालेंगे 100 ग्राम दूध पेड़ा। दूध पेड़ा के बाद हम डालेंगे गुलकंद, यानी 50 ग्राम जितना गुलकंद डालेंगे। दोनों को मिक्स कर लेंगे और इसमें दूध में मिक्स करके ये गर्म होने दें। इसमें हम शुगर बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि गुलकंद और पेड़े में शुगर होता है और इतना हमें काफ़ी है। देखिए, अब ये हो गया है, गर्म हो गया है, अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। गर्म होने के बाद, ठंडा होने के बाद इसको हम मिक्सर कर लेंगे। ये देखिए, अब हमने मिक्सर कर लिया है। अब हम हमारे घर में जो भी लाइक अवेलेबल है, like use and throw glass और steel cups, उसमें भी हम आइसक्रीम बना सकते हैं। मैंने लिया है यूज़ एंड थ्रो cups और steel cups. अब मैं इसको स्टील पेपर, स्टील यानी सिल्वर पेपर से रैप कर रही हूँ steel cups को, और इसमें होल्स बना रही हूँ स्टिक्स डालने के लिए। अब मैं इसमें आइसक्रीम स्टिक डाल रही हूँ। इसको अच्छी तरह से कवर करके हमें ऐसे रेफ्रिजरेटर में आठ घंटे तक रख देंगे। देखिए, अब ये रेडी हो गए हैं आइसक्रीम। अब मैं निकाल रही हूँ इसमें से। और यूज़ एंड थ्रो cups में आइसक्रीम बहुत ही अच्छा बनता है और आसानी से निकल जाता है। देखिए, ये मैं दूसरा वाला आइसक्रीम निकाल रही हूँ यूज़ एंड थ्रो कप से। ये आसानी से निकल जाती है। देखिए कितना अच्छा बना है आइसक्रीम। अब हम स्टील कप से आइसक्रीम निकालेंगे। बहुत tasty रहता है आइसक्रीम। देखिए, स्टील cups में आसान नहीं हुआ तो अब इसको हम थोड़ा नाइफ से साइड से निकालेंगे। अब देखिए आ गया है ऐसे। रेडी है। Thank you.